हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। एग्जाम प्रिपरेशन यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। क्या आपको ये पता है कि पौधे अपना भोजन किस रूप में स्टोर करते हैं? क्या आपको ये पता है कि प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया अगर दिन में होती है तो हम उसे प्राइमरी फोटोसिंथेसिस कहते हैं, और अगर यही प्रक्रिया रात में होती है तो उसे हम सेकेंडरी फोटोसिंथेसिस कहते हैं या नहीं कहते हैं? ये सारी चीज़ें जानने के लिए आप इस वीडियो को देखिए। आज है चौदह जुलाई, दिन रविवार। आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। आज से हम यहाँ पे GeneralScience पढ़ेंगे। तो फर्स्टली हम डिस्कस करेंगे कौन कौन सा टॉपिक हमें पढ़ना है, कौन सा टॉपिक हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कौन सा कम इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट टॉपिक है हमारा Nutrition, जिसे हम हिंदी में पोषण कहते हैं। सेकेंड टॉपिक है डाइजेस्टिव सिस्टम, हिंदी में हम इसे पाचन तंत्र कहते हैं। थर्ड टॉपिक है एक्सक्रेटरी सिस्टम, या फिर हम इसे सेक्रेटरी सिस्टम भी कहते हैं, जिसका हिंदी मतलब होता है उत्सर्जन तंत्र। इसका एक बेस्ट एग्जाम्पल है किडनी। अगला टॉपिक है हमारा रेस्पिरेशन या फिर रेस्पिरेटरी सिस्टम। हम यहाँ पे श्वसन तंत्र के बारे में बात करेंगे। फिफ्थ टॉपिक है हमारा सर्कुलेटरी सिस्टम, जिसे हम परिसंचरण तंत्र कहते हैं। अगला टॉपिक रहेगा हमारा ग्लैंडुलर या फिर एंडोक्राइन सिस्टम, जिसमें हम ग्रंथि और अंतःस्रावी तंत्र के बारे में बात करेंगे। सेवन टॉपिक है हमारा स्केलेटन सिस्टम, कंकाल तंत्र, इससे आप भली भांति परिचित होंगे। अगला टॉपिक रहेगा हमारा सेंसरी ऑर्गन्स, संवेदी तंत्र। इसका बेस्ट एग्जाम्पल अगर हम बताएं तो त्वचा, स्किन। अगला टॉपिक रहेगा नर्वस सिस्टम, तंत्रिका तंत्र। इसमें सबसे बड़ा पार्ट कौन सा है, सबसे छोटा पार्ट कौन सा है, ये सारी चीज़ें हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। इसके बाद अगला टॉपिक रहेगा हमारा रिप्रोडक्टिव सिस्टम, प्रजनन तंत्र के बारे में हम बात करेंगे। और एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक जो कि अगला टॉपिक है हमारा ह्यूमन डिजीज, मानव रोग के बारे में हम बात करेंगे। मानव रोग से एक से दो क्वेश्चन रेलवे में पूछे जाते हैं, तो आप इस टॉपिक को बहुत ही अच्छे से पढ़िएगा। अब कुछ टॉपिक हैं जो हमें जूलॉजी और बॉटनी दोनों में पढ़ने हैं। तो बॉटनी में कौन-कौन से टॉपिक फिर से हमें पढ़ने हैं, जिसमें हम पादप कोशिका के बारे में बात करेंगे। अगर सेल की बात करें तो सेल की बात करने पे सबसे पहला क्वेश्चन जो बनता है वो ये बनता है कि खोज किसने की थी। तो खोज इसकी सर रॉबर्ट हुक ने की थी, जो कि एक डेड सेल थी। जिस सेल की इन्होंने खोज की थी वो डेड सेल थी। इसी तरीके से लाइव सेल की बात करेंगे हम, लाइव सेल की खोज किसने की थी, कब की थी, ये सारी चीज़ें भी इंपॉर्टेंट हैं। अगला टॉपिक रहेगा हमारा टिश्यू, ऊतक जिसे हम कहते हैं। थर्ड टॉपिक है क्लासिफिकेशन ऑफ लिविंग्स, इसमें हम सजीवों के वर्गीकरण के बारे में बात करेंगे। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि यहाँ से हर बार पूछा जाता है, अगर यहाँ से कोई क्वेश्चन पूछा जाता है तो यही क्वेश्चन पूछा जाता है कि जंतुओं का सबसे बड़ा समूह कौन सा है। तो आर्थ्रोपोडा जो है वो जंतुओं का सबसे बड़ा समूह है। फोर्थ टॉपिक है हमारा प्लांट एंड इट्स स्ट्रक्चर, यहाँ पे हम पादप और उनकी संरचना के बारे में बात करेंगे। फिफ्थ टॉपिक रहेगा हमारा प्लांट डिजीज। जैसे हमने मानव रोग के बारे में पढ़ा, उसी तरीके से हम पौधों में कौन-कौन से रोग होते हैं उन सारी चीज़ों को डिस्कस करेंगे। अब हम देखते हैं क्या है बायोलॉजी, कैसे इसका मतलब निर्माण हुआ, कौन-कौन से शब्द हैं जिनसे मिलकर ये बना हुआ है। तो बायोज और लोगोज, ये आपको पता ही होगा। तो बायोज का मतलब होता है लिविंग्स और लोगोज का मतलब है स्टडी। किसी भी अगर स्टडी या फिर विज्ञान शब्द किसी भी चीज़ के बाद में लगा हुआ है तो विज्ञान बी प्लस ज्ञान, तो बी का अर्थ है विशेष ज्ञान, विशेष और ज्ञान का मतलब है ज्ञान। किसी भी ऐसी शाखा पे जिस पे हम विशेष ज्ञान प्राप्त कर लें, बहुत ही डीप नॉलेज, एक सुव्यवस्थित क्रमबद्ध ज्ञान जिसे हम विज्ञान कहेंगे। तो इस तरीके से अगर कोई किसी चीज़ पे हम बहुत ही अच्छे से ज्ञान प्राप्त करने की कोशिश करते हैं, बहुत डीप में जाके उसके बारे में अध्ययन करते हैं, तो उसे हम वहाँ पे स्टडी या फिर विज्ञान शब्द का इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पे बायोज और लोगोज की बात हो रही है, तो बायोज का मतलब होता है लिविंग्स और लोगोज का मतलब होता है स्टडी। तो जहाँ पे हम सजीवों का अध्ययन करेंगे उसे हम बायोलॉजी कहेंगे। तो इस शाखा में, विज्ञान की इस शाखा में हम सजीवों के बारे में अध्ययन करते हैं। अब सबसे बड़ी बात कि हम कैसे जानेंगे कि कोई चीज़ सजीव है या निर्जीव है, तो उसके लिए भी कुछ आधारभूत चीज़ें हैं जिनके माध्यम से हम ये जान सकते हैं कि कोई चीज़ सजीव है या निर्जीव है। तो फर्स्टली हम ये चेक करेंगे रेस्पिरेशन, कि वो चीज़ श्वसन की प्रक्रिया में पार्टिसिपेट कर रही नहीं कर रही, वो सांस ले रही है चीज़ या नहीं। जैसे पादप है तो वो भी सांस लेते हैं और मानव है तो वो भी सांस लेते हैं। तो पहले हम यही देखेंगे कि वो श्वसन की प्रक्रिया कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। तो इस क्रिया में अगर वो भाग ले रहे हैं तो फिर वो सजीव हैं। दूसरा है पोषण। कोई भी चीज़ अगर सजीव है तो उसे पोषण की ज़रूरत पड़ेगी, और अगर पोषण की ज़रूरत है, श्वसन कर रहा है, तो हम ये कह सकते हैं कि वो चीज़ सजीव है। थर्ड, हम ये चेक करेंगे कि वो मूवमेंट कर रही है कि नहीं, चल फिर सकती है वो चीज़, हिल डुल रही है या नहीं। पूरे तरीके से अगर अस्थाई है, बिल्कुल भी नहीं चल फिर सकती है, तो शायद वो चीज़ निर्जीव होगी, इस बात को हम कह सकते हैं। तो मूवमेंट हम देखेंगे उसमें चलने फिरने की या फिर हिलने डुलने की। जैसे पेड़ पौधे हैं तो पेड़ पौधे चलते तो नहीं हैं, पर हाँ हवा चलती है, पेड़ पौधे हिलते डुलते हैं, तो ये इस चीज़ से हम कह सकते हैं कि वो सजीव हैं। फिर चौथी चीज़ हम क्या देखेंगे उसमें, ग्रोथ और डेवलपमेंट, वृद्धि और विकास हो रहा है कि नहीं। जैसे पेड़ है कोई छोटा सा, तो वो बढ़ रहा है या नहीं बढ़ रहा है। कोई इंसान है, छोटा सा बच्चा है तो उसमें वृद्धि हो रही नहीं हो रही, वो उसका विकास हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ये सारी चीज़ें हम देख के बता सकते हैं कि वो चीज़ सजीव है या नहीं है। जो फिफ्थ चीज़ हम चेक, उसमें चेक करेंगे उसमें ये है कि रिप्रोडक्शन, प्रजनन की प्रक्रिया हो रही कि नहीं हो रही। तो ये सारी चीज़ें होती हैं जिनके बेसिस पे हम ये बता सकते हैं कि कोई भी चीज़ सजीव है या निर्जीव। तो सजीव है कोई चीज़ या नहीं है, ये बताने के लिए हमें कौन-कौन सी चीज़ों की ज़रूरत होगी या कौन-कौन सी चीज़ों के बारे में जानना होगा। श्वसन, पोषण, मूवमेंट के बारे में और ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, और अगला रहेगा हमारा रिप्रोडक्शन। ये पांचों चीज़ें अगर हो रही हैं तो इसके बेसिस पे हम कह सकते हैं कि वो चीज़ पूरे तरीके से सजीव है।
अब यहाँ पे बात आती है सजीवों के वर्गीकरण की। तो सजीवों का वर्गीकरण कौन किया? Carolus Linnaeus. Sir Carolus Linnaeus ji ने सजीवों का वर्गीकरण किया। इन्हें फादर ऑफ टैक्सोनॉमी भी कहा जाता है। कार्लस लीनियस जी को फादर ऑफ टैक्सोनॉमी, वर्गीकी का पिता कहा जाता है। इन्होंने किस तरीके से वर्गीकरण किया ये भी जान लेते हैं हम। प्लांट्स और एनिमल्स दो चीज़ों में इन्होंने वर्गीकरण किया था। तो प्लांट्स जिसमें हम प्लांट्स का अध्ययन करते हैं उसे हम बॉटनी कहते हैं, और जिसमें हम जीव का मतलब जीव जंतुओं का अध्ययन करते हैं एनिमल्स का, उसे हम जूलॉजी कहते हैं। अब यहाँ पे एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन कि बॉटनी के पिता कौन हैं, फादर ऑफ बॉटनी किसे कहा जाता है? तो थियोफ्रेस्टस जी को फादर ऑफ बॉटनी कहा जाता है। और जूलॉजी की बात करें और बायोलॉजी की, तो इन दोनों के पिता जीव विज्ञान और जंतु विज्ञान दोनों के पिता हैं अरस्तु। ये क्वेश्चन Rrb je में इसी बार पूछा गया था कि जीव विज्ञान के पिता कौन हैं, तो जीव विज्ञान के पिता अरस्तु, जंतु विज्ञान के पिता की बात की जाए तो उसके भी पिता अरस्तु हैं। तो यहाँ से आप ये याद रखेंगे कि जीव विज्ञान और जंतु विज्ञान, जीव विज्ञान और जंतु विज्ञान दोनों के पिता अरस्तु हैं, और वनस्पति विज्ञान जिसे हम बॉटनी कहते हैं उसके पिता हैं थियोफ्रेस्टस। तो यहाँ से आप ये याद रखिएगा, बहुत ही कंफ्यूजन होती है लोगों को, तो आप बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होइएगा। जीव विज्ञान और जंतु विज्ञान दोनों जा से स्टार्ट हो रहे हैं और दोनों के पिता हैं अरस्तु। वनस्पति विज्ञान जिसे हम बॉटनी कहते हैं उसके पिता हैं थियोफ्रेस्टस। तो ये क्वेश्चन आप बिल्कुल याद करके रखिएगा एकदम, क्योंकि ये क्वेश्चन पूछे जाने की बहुत संभावना रहती है अगर बायो से क्वेश्चन आ रहा है तो। अब बायोलॉजी, इस शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? तो इस शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग करने वाले लैमार्क जी थे। लैमार्क जी ने बायोलॉजी का सर्वप्रथम प्रयोग किया था। पर इसके पिता तो किसी और को हम कहते हैं। बिल्कुल शब्द, इस शब्द का इन्होंने नाम दे दिया था कि बायोलॉजी है, तो इसका, इस शब्द का प्रयोग बस वो किए थे। पर बायोलॉजी के जो पिता हैं जीव विज्ञान के, वो अरस्तु ही हैं। जीव विज्ञान और जंतु विज्ञान दोनों के पिता अरस्तु हैं। वनस्पति विज्ञान के पिता हैं थियोफ्रेस्टस। फादर ऑफ माइक्रोबायोलॉजी, अब बायोलॉजी की बात कर रहे हैं तो हम फादर ऑफ माइक्रोबायोलॉजी भी जान लेते हैं। तो यहाँ पे एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक, इन्हें कहा जाता है माइक्रोबायोलॉजी का पिता, और इन्हीं को बैक्टीरिया का भी फादर कहा जाता है, बैक्टीरियोलॉजी। इन्होंने ही बैक्टीरिया की भी खोज की थी। तो अगला हम देखेंगे पोषण के बारे में। यहाँ पे फर्स्ट टॉपिक था हमारा पोषण। पोषण बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अब पोषण का मतलब क्या होता है, तो फर्स्टली हम देखेंगे इसका मतलब क्या है, इसकी ज़रूरत क्यों है, इसके प्रकार कितने हैं और किस तरीके से पोषण होता है, कौन-कौन से ऐसे तरीके हैं जिससे पोषण किया जाता है किसी चीज़ का।
तो फर्स्टली हम देख लेते हैं न्यूट्रिशन, जो पोषण शब्द है इसका मतलब क्या है। तो खाद्य पदार्थों से पोषक तत्वों को ग्रहण करने की प्रक्रिया को हम पोषण कहते हैं। Acquire nutrients by food stuffs. तो जो हम खाद्य पदार्थ होते हैं हमारे, जैसे जो खाने पीने की चीज़ें होती हैं, कुछ कुछ उसमें कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं, कुछ वसा की चीज़ें होती हैं, जैसे घी वगैरह हो गई, तो ये वसा में आती हैं। तो इन सारी चीज़ों को जब हम ग्रहण करते हैं तो ये पोषक तत्व हो गए। उनको ग्रहण करने की प्रक्रिया जो है खाद्य पदार्थों से पोषक तत्वों को ग्रहण करने की प्रक्रिया, डायरेक्ट जो हम मतलब चावल खा रहे हैं तो उससे हमें कार्बोहाइड्रेट मिल रहा है, तो वो कार्बोहाइड्रेट जो मिल रहा है वो पोषक तत्व है, और चावल जो है वो खाद्य पदार्थ है। तो उसको जब हम खाद्य पदार्थ को ग्रहण कर रहे हैं तो उससे जो हमें पोषक तत्व कार्बोहाइड्रेट जो मिला वो पोषक तत्व हो गया, तो उसको ग्रहण करने की प्रक्रिया जो है वो न्यूट्रिशन या पोषण कहलाती है। अब यहाँ पे ज़रूरत क्यों ज़रूरत थी पोषण करने की किसी भी चीज़ की? अगर कोई चीज़ सजीव है उसका हम पोषण नहीं करेंगे, भरण पोषण, तो वो कैसे चलेगी? तो इसकी ज़रूरत हम देख लेते हैं। एनर्जी हमें चाहिए होती है, कोई भी काम करना है, चलना फिरना है, थोड़ा सा भी मूवमेंट करना है, पौधे हैं तो उन्हें भी थोड़ा सा मूवमेंट करना है, तो उसके लिए उन्हें एनर्जी की ज़रूरत थी। तो ऊर्जा प्राप्त करने के लिए जो फर्स्ट रीज़न है कि पोषण की ज़रूरत क्यों है, तो उसका पहला रीज़न यही है कि हमें ऊर्जा चाहिए होती है कोई भी कार्य करने के लिए, तो ऊर्जा प्राप्त करने के लिए हमें पोषण की ज़रूरत है। दूसरा है कि वृद्धि और विकास, हमें ग्रोथ और डेवलपमेंट भी चाहिए होता है, थोड़ा बढ़ना भी होता है, पौधे हैं तो एकदम छोटे से रह गए तो उनमें ग्रोथ चाहिए होती है, तो वो ग्रोथ कैसे होगी जब हम न्यूट्रिशन नहीं देंगे, पानी नहीं डालेंगे, उनमें खाद नहीं डालेंगे तो उनकी ग्रोथ नहीं होगी, या फिर वो सही तरीके से श्वसन प्रकाश संश्लेषण नहीं कर पा रहे हैं, उन्हें धूप नहीं मिल पा रही है, तो इस वजह से उनकी ग्रोथ रुक जाती है। तो ये सारी चीज़ें चाहिए होती हैं, इसलिए पोषण की ज़रूरत होती है। डेली रूटीन की एक्टिविटी जो है, जो भी हमारी दैनिक क्रियाएं हैं, उन्हें करने के लिए भी हमें एनर्जी चाहिए होती है, तो वो सारी चीज़ें करने के लिए हमें पोषण की ज़रूरत पड़ती है। तीसरा था हमारा यहाँ पे टाइप्स के बारे में हमें बात करनी थी, टाइप्स ऑफ न्यूट्रिशन, कौन-कौन से प्रकार हैं न्यूट्रिशन के। तो बेसिकली तीन टाइप के न्यूट्रिशन होते हैं, प्रॉपर, इम्प्रॉपर और माल न्यूट्रिशन, जिसे हम सुपोषण, अल्प पोषण और कुपोषण कहते हैं हिंदी में। सुपोषण अगर प्रॉपर न्यूट्रिशन है, और कुपोषण कहेंगे इम्प्रॉपर या अंडर न्यूट्रिशन को। अंडर न्यूट्रिशन अगर अल्प पोषण है तो उसे हम अंडर न्यूट्रिशन कहेंगे, और इसी तरीके से माल न्यूट्रिशन कुपोषण को हम कहते हैं। सुपोषण कब होगा? सुपोषण तब होगा जब हम एक बैलेंस डाइट लेंगे, कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन, विटामिन, मिनरल्स जितनी मात्रा में हमें चाहिए, पानी, ये सारी चीज़ें जितनी मात्रा में हमें चाहिए हमारे भोजन में, वो सारी चीज़ें अगर हम एक निश्चित मात्रा में संतुलित भोजन कर रहे हैं, बैलेंस डाइट ले रहे हैं, तो हमारा सुपोषण होगा, मतलब प्रॉपर वे में न्यूट्रिशन होगा। अगर उसमें किसी भी चीज़ की कमी रह जाती है, किसी भी चीज़ मतलब बहुत सारी चीज़ें हैं, तो कुछ लोग घी नहीं खाते हैं, कुछ लोग दूध नहीं खाते हैं, तो उसमें से कुछ चीज़ें नहीं मिल पाती हैं प्रॉपर वे में, तो अगर वो है थोड़ा सा lack of some nutri some nutrients, मतलब कुछ पोषक तत्वों की अगर कमी है तो उसे हम अल्प पोषण कहते हैं, अंडर न्यूट्रिशन कहेंगे। तो इस तरीके से भी पूछा जा सकता है कि अंडर न्यूट्रिशन में किस चीज़ की कमी रहती है, तो थोड़े बहुत न्यूट्रिएंट्स बस कम होते हैं, कुछ पोषक तत्व ही कम रहते हैं, उसमें पूरे तरीके से पोषक तत्वों की कमी नहीं रहती, अल्प पोषण इसीलिए हम उसे कह रहे हैं। अगला है हमारा कुपोषण। तो इसमें सभी पोषक तत्वों की कमी रहती है, ना ही उन्हें प्रॉपर वे में कार्बोहाइड्रेट मिलता है, ना ही प्रॉपर वे में प्रोटीन। इसी तरीके से वो प्रॉपर वे में पानी भी नहीं पाते, तो पानी भी नहीं सही से पी रहे होते हैं, तो इस वजह से उनका कुपोषण हो जाता है। अब ये डिपेंड करता है कि मतलब हमें किस तरीके की डाइट लेनी है, वो उसको हम कैसे जानेंगे कि हम प्रॉपर डाइट में क्या चीज़ें लें। अगर हमें बैलेंस डाइट लेनी है तो वो जानने के लिए हमें अपने काम को जानना होगा, हम मेल हैं या फीमेल, हमें अपना जेंडर जानना होगा। ये सारी चीज़ें जानने के बाद हमें अपना किस तरीके का हमारा काम रहता है डेली रूटीन में, हमें लाइट वर्क करना है, हैवी वर्क करना है, तो किस तरीके का हमारा काम है, आठ घंटे की हमें ड्यूटी करनी है, तो उस तरीके से हमें बैलेंस डाइट लेनी होगी। अगर कोई भी मेल है और वो लाइट वर्क कर रहे हैं, बिल्कुल हल्का फुल्का काम है, तो उन्हें 2000 किलो कैलोरी की ज़रूरत होती है। अगर कोई आठ घंटे की ड्यूटी कर रहे हैं तो उन्हें 3000 किलो कैलोरी की ज़रूरत होती है। इसी तरीके से अगर कोई हैवी वर्क कर रहे हैं, जैसे कोई मजदूर हो गए हैं जिन्हें बहुत ज़्यादा बोझा उठाना रहता है, या फिर कोई ऐसा जो बहुत मेहनत वाला काम है वो करना है, तो उन्हें 3500 किलो कैलोरी, 3500 किलो कैलोरी की ज़रूरत होती है। इसी तरीके से कोई फीमेल है, उन्हें हल्का फुल्का लाइट वर्क करना है तो उन्हें 2100 किलो कैलोरी की ज़रूरत होगी। और अगर आठ घंटे की ड्यूटी है, मतलब आठ घंटे उन्हें प्रॉपर वे में काम करना है, तो उन्हें 2500 किलो कैलोरी की ज़रूरत होगी। और इसी तरीके से अगर उन्हें भी हैवी वर्क करना है, कुछ लोग होते हैं जो बहुत हैवी वर्क करते हैं, तो उन्हें 3000 किलो कैलोरी की ज़रूरत होगी। अब यहाँ पे बात आई है ऊर्जा की, तो ऊर्जा से एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से ये बनता है, यहाँ तो ये हम जान गए कि किसको कितनी ऊर्जा की ज़रूरत है उसके काम के अकॉर्डिंग। तो अब ऊर्जा की बात आई है तो ऊर्जा से रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बनता है कि एसआई यूनिट पूछी जाती है इसकी। तो एसआई यूनिट होती है जूल। एक कैलोरी में कितने जूल होते हैं, ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है, बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप इसे ज़रूर याद रखिएगा। एक कैलोरी में 4.18 जूल होता है, जिसे हम 4.2 जूल भी कह सकते हैं, अप्रॉक्सीमेटली उतना ही होता है, 4.18 कहिए या फिर 4.2 जूल भी आप कह सकते हैं, ऑप्शन के ऊपर डिपेंड करेगा कि किस तरीके से ऑप्शन में दिया है।
एक जूल में इसी तरीके से अगर आपसे पूछ लिया जाए कि एक जूल में कितनी कैलोरी होगी तो 0.24 कैलोरी होगी एक जूल में। एक कैलोरी में कितने जूल होंगे? 4.18 या 4.2 जूल, डिपेंड करेगा ऑप्शन पे। और इसी तरीके से अगर आपसे ये पूछा जाए कि एक जूल में कितनी कैलोरी होगी तो 0.24 कैलोरी होगी। ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था जो कि यहाँ से पूछा जाता है। बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये था कि यहाँ से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये बनता है कि ऊर्जा की एसआई यूनिट क्या है। तो ऊर्जा की एसआई यूनिट जो है जूल है। एक जूल में कितनी कैलोरी होती है? तो एक जूल में 0.24 कैलोरी होती है। और एक कैलोरी में कितने जूल होते हैं? तो 4.18 या 4.2 जूल। इस मेथड ऑफ Nutrition के बारे में अब हम पढ़ेंगे। मेथड ऑफ Nutrition में है ऑटोट्रॉप और हेट्रोट्रॉप। तो कुछ ऐसे भी यहाँ पे जीव जंतु होते हैं या फिर पौधे जो होते हैं वो ऑटोट्रॉप्स होते हैं, जो कि अपना भोजन खुद बनाते हैं, स्वयं भोजन का निर्माण करते हैं। और जो मानव जीव जंतु हैं वो अपने भोजन के लिए दूसरे पे डिपेंडेंट होते हैं, तो इन्हें हम परपोषी कहेंगे। और जो अपने भोजन का स्वयं निर्माण करेंगे उन्हें हम स्वपोषी कहेंगे। तो स्वपोषी को हम इंग्लिश में ऑटोट्रॉप कहते हैं। ऑटो का मतलब है सेल्फ, खुद से, जो स्वयं अपने भोजन का निर्माण करते हैं, जो अपना भोजन खुद से बनाते हों उन्हें हम ऑटोट्रॉप कहते हैं। तो ये अपना भोजन कैसे बनाएंगे ये भी जानना ज़रूरी है। फोटोसिंथेसिस परफॉर्म करते हैं, ये प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया करते हैं, उस क्रिया के द्वारा ये अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। तो इसमें एग्जाम्पल अगर हमें बताना हो कि कौन से ऐसे उदाहरण हैं जो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, तो प्लांट किंगडम, इसमें पादप जगत की बात की जाती है। जो पादप जो भी पौधे होते हैं, पेड़ पौधे, वो सारे अपना भोजन खुद ही बनाते हैं प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के द्वारा। अगला है हमारा हेट्रोट्रॉप्स। जो मानव जाति है वो हेट्रोट्रॉप होती है। हेट्रो का मतलब है यहाँ पे दूसरे, जो दूसरों पे डिपेंडेंट हों, अपने भोजन के लिए जो दूसरों पर निर्भर रहते हों, उन्हें हम परपोषी कहते हैं। ये प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया नहीं करते हैं। एक इम्पॉर्टेंट बात यहाँ पे, एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट जो कि यहाँ पे नोट करने लायक है कि प्रकाश संश्लेषण सजीव लोक में होता है, तो पादप में होता है या जंतुओं में होता है, तो पादप जो प्लांट किंगडम है उनके द्वारा फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया परफॉर्म की जाती है। और इसका एग्जाम्पल अगर हम देखें तो मानव, बेस्ट एग्जाम्पल है इसका मानव। मानव अपने भोजन के लिए पौधों पर, पेड़ पौधों पर निर्भर। हम पढ़ेंगे फोटोसिंथेसिस के बारे में। फोटोसिंथेसिस पत्तियों के द्वारा किया जाता है। प्रकाश संश्लेषण की जो प्रक्रिया है वो पत्तियों में होती है। पत्तियों में एक चीज़ पाया जाता है जिसे हम क्लोरोफिल कहते हैं। क्लोरोफिल की खोज की बात करें, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से ये बनता है कि क्लोरोफिल की खोज किसने की थी। क्लोरोफिल की खोज सर सिम्पर ने की थी। सिम्पर सर ने इसकी खोज की थी क्लोरोफिल की। क्लोरोफिल को हम किचन हाउस ऑफ प्लांट्स कहते हैं।
तो क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि किचन हाउस ऑफ प्लांट हम किसे कहते हैं, तो क्लोरोफिल को कहते हैं। क्लोरोफिल को हिंदी में पर्णहरित कहते हैं। इसी की वजह से पत्तियों का रंग हरा होता है। अब क्लोरोफिल की बात आई है तो क्लोरोफिल से एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन और भी बनता है कि क्लोरोफिल में पाया जाने वाला तत्व कौन सा है, कौन सा ऐसा तत्व है जो क्लोरोफिल में पाया जाता है। तो मैग्नीशियम, मैग्नीशियम जिसका सिंबल है एमजी, एमजी एक ऐसा तत्व है जो क्लोरोफिल में पाया जाता है। अब फोटोसिंथेसिस में कौन-कौन सी चीज़ों की रिक्वायरमेंट होगी हमें? अब प्रकाश संश्लेषण करने के लिए हमें कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए, मतलब पौधों को इन सारी चीज़ों की ज़रूरत होती है। वाटर वाटर एंड मिनरल चाहिए, मतलब जल और खनिज लवण चाहिए होते हैं, और सूर्य का प्रकाश जो कि कंपलसरी है। तो यहाँ पे आप नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड की हम बात कर लेते हैं कि हमारे एनवायरनमेंट में कितना कितना पाई जाती हैं। तो नाइट्रोजन सबसे ज़्यादा मात्रा में पाई जाती है, नाइट्रोजन 78% पाई जाती है। ऑक्सीजन की बात करें 21%, ये क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं इसलिए हमने यहाँ पे डिस्कस कर लिया। ऑक्सीजन की खोज किसने की थी, ये क्वेश्चन इसी बार Rrb je में पूछा गया था। ऑक्सीजन की खोज सर प्रिस्टले जी ने की थी। सर प्रिस्टले, प्रिस्टले इनका नाम था, प्रिस्टले जी ने ऑक्सीजन की खोज की थी। और कार्बन डाइऑक्साइड की बात करें तो ये zero point zero zero three percent, zero point zero three percent carbon dioxide हमारे एनवायरनमेंट में पाई जाती है। कार्बन डाइऑक्साइड एक बहुत बड़ी वजह है ग्लोबल वार्मिंग की। ये एक ऐसी गैस है जिसकी वजह से ग्रीन हाउस इफेक्ट और ग्लोबल वार्मिंग की प्रॉब्लम है। अब ग्रीन हाउस इफेक्ट की बात आई है तो इससे रिलेटेड एक प्रोटोकॉल है, उसके बारे में भी हम बात करेंगे क्योंकि इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन एनवायरनमेंट में पूछा ही जाता है क्योटो प्रोटोकॉल से संबंधित। तो ये प्रोटोकॉल किससे संबंधित है? ग्रीन हाउस गैसों से संबंधित है। तो इस प्रोटोकॉल में हम करते क्या हैं, बेसिकली हम इस प्रोटोकॉल में ग्रीन हाउस गैसों को डिक्रीज़ करने की कोशिश करते हैं। उन गैसों को डिक्रीज़ करने के लिए प्रोटोकॉल बनाया गया है। एक क्वेश्चन, जितने क्वेश्चंस पूछे गए हैं इस टॉपिक से वो सारे क्वेश्चंस हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। तो फर्स्टली वन बाय वन करके हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जो है ओजोन लेयर डिप्लीजन से संबंधित है। इसमें हम ओजोन लेयर डिप्लीजन को डिक्रीज करने की कोशिश करते हैं। ओजोन लेयर की क्या ज़रूरत है, तो ओजोन लेयर जो है ये हमारे स्किन को अल्ट्रावायलेट रेज से बचाती है। और ओजोन लेयर कहाँ पे पाई जाती है? समताप मंडल में पाई जाती है। ओजोन की स्मेल पूछी गई थी, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट मार्क करके नोट डाउन कर लीजिएगा। ओजोन की जो स्मेल है सड़ी हुई मछली की तरह है। ये तो कुछ क्वेश्चंस थे जो कि प्रोटोकॉल से संबंधित थे। दो प्रोटोकॉल हमने इस पेज पे डिस्कस किया, अगले वाले पेज पे दो और प्रोटोकॉल हम डिस्कस करेंगे जो कि बेहद इंपॉर्टेंट हैं। अब यहाँ पे हम कार्बन डाइऑक्साइड की बात कर रहे थे तो 0.03% ये पाई जाती है और इसकी मात्रा जब बढ़ जाती है तो इसी की वजह से ग्लोबल वार्मिंग और green house effect, green house effect.
की प्रॉब्लम आती है। तो कार्बन डाइऑक्साइड की कहाँ कहाँ पे मतलब इसको हम यूज़ करते हैं, तो कोल्ड ड्रिंक, जो कि हम कोल्ड ड्रिंक या सॉफ्ट ड्रिंक आप कह सकते हैं जो हम पीते हैं, उसमें भी कार्बन डाइऑक्साइड का प्रयोग किया जाता है। फायर एक्सटिंग्विशर के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है, अग्निशामक यंत्रों में आग बुझाने वाली गैस के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है। तो क्वेश्चन ये पूछा जा चुका है कि आग बुझाने में कौन सी गैस का प्रयोग किया जाता है, तो सी ओ टू का इसमें प्रयोग किया जाता है। यहाँ पे कुछ हमने कार्बन के समस्थानिक बताए हुए हैं, ये आप देख लीजिए। Six C twelve, six C thirteen, six C fourteen isotopes of carbon. Isotopes क्या होते हैं? समस्थानिक। समान स्थान वालों को हम समस्थानिक कहते हैं। समान स्थान कैसे हम बताएंगे? तो जो पीरियोडिक टेबल है आवर्त सारणी, उसमें एटॉमिक नंबर के अकॉर्डिंग सब सारे एलिमेंट्स का स्थान डिसाइड किया गया है कि उनका प्लेस बताया गया है कि ये इनका प्लेस है, ये इस नंबर पे है। तो छठवें नंबर पे अगर आप आवर्त सारणी देखे होंगे तो आपको पता होगा कि छठवें नंबर पे कार्बन है जिसका एटॉमिक नंबर है सिक्स। तो यहाँ पे समान स्थान की बात की जा रही है तो एटॉमिक नंबर सेम होगा और इनका एटॉमिक मास, जो इनका एटॉमिक मास है परमाणु भार, वो डिफरेंट होगा। एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से ये पूछा जाता है, सिक्स सी फोर्टीन का यूज पूछा जाता है जिसे हम सी फोर्टीन भी कहते हैं, और इसका यूज कार्बन डेटिंग में किया जाता है, जीवाश्मों की आयु का पता लगाने में। तो एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से यही पूछा जाएगा कि जीवाश्मों की आयु का पता लगाने के लिए हम कौन से कार्बन के आइसोटोप का यूज करते हैं। तो कार्बन के तो एक आइसोटोप है नहीं, तीन आइसोटोप हैं, six C twelve, six C thirteen, six C fourteen. तो सी फोर्टीन का यूज हम कार्बन डेटिंग के रूप में करते हैं जीवाश्मों की आयु का पता लगाने के लिए। तो दो क्वेश्चन यहाँ से बनेंगे कि कार्बन डेटिंग का यूज क्या है जीवाश्मों की आयु का पता लगाने के लिए, और कार्बन के कौन से आइसोटोप का यूज हम जीवाश्मों की आयु का पता लगाने के लिए या कार्बन डेटिंग में यूज करते हैं, तो सी फोर्टीन। दो प्रोटोकॉल के बारे में हम और बात करेंगे, कार्टेजेना प्रोटोकॉल और नगोया प्रोटोकॉल। ये दोनों प्रोटोकॉल जो हैं बायोडाइवर्सिटी से रिलेटेड हैं, जैव विविधता से। इसमें हम ये जानेंगे कि ये एक रेड डेटा बुक होती है, वो बुक किसके द्वारा पब्लिश की जाती है। ये क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है कि रेड डेटा बुक किसके द्वारा पब्लिश की जाती है, आई you C N द्वारा। ये एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसके द्वारा ये बुक, रेड डेटा बुक जो है ये पब्लिश की जाती है। इस बुक में हम क्या बताते हैं, तो इसमें संकटग्रस्त प्राणियों के बारे में बात की जाती है, कौन से ऐसे मतलब जीव जंतु हैं जो विलुप्त होने वाले हैं। आई you C N का फुल फॉर्म हम देख लेते हैं, International Union for Conservation of Nature, International Union for Conservation of Nature.
अब यहाँ पे एक important topic, sorry important question यहाँ से एक और पूछा जाता है, ग्रीन मफलर। तो मफलर हम कान में बांधते हैं ठंड में, तो कान से रिलेट करा के आप याद रखेंगे कि ये ग्रीन मफलर जो है वो किस चीज़ से संबंधित है, तो नॉइज़ पोल्यूशन से। तो नॉइज़ पोल्यूशन मतलब ध्वनि प्रदूषण से संबंधित है ग्रीन मफलर। ध्वनि, ध्वनि सुनने के लिए हमें कान की ज़रूरत होती है और कान से संबंधित है ये, मतलब कान से रिलेट करा के हम याद रखेंगे मफलर, और मफलर जो है ग्रीन मफलर वो नॉइज़ पोल्यूशन ध्वनि प्रदूषण से संबंधित है। अब बीओडी की बात कर लेते हैं, ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ से जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो सारे हम यहाँ पे डिस्कस करते हुए चल रहे हैं। थोड़ा टाइम लगेगा पर आपको वो चीज़ें मिलेंगी जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। आपको टॉपिक वाइज सारी चीज़ें मिलेंगी और वो सारी चीज़ें मिलेंगी जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। एज it is इस पॉइंट से आपको क्वेश्चन मिलेंगे पेपर में, इस बात की गारंटी है मेरी। तो हम बीओडी के बारे में बात करने जा रहे थे, बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड, इसका फुल फॉर्म पूछा जाता है, तो इसका फुल फॉर्म है बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड। तो इसमें पूछा जाता है, बायोडाइवर्सिटी की बात आई थी तो इसीलिए हमने यहाँ पे डिस्कस करना उचित समझा। बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड में ये पूछा जाता है कि और जो जलीय जीव जंतु हैं उन्हें रहने के लिए जल में उचित मात्रा कितनी होती है ऑक्सीजन की। तो ऑक्सीजन की उचित मात्रा जो है कम से कम छः परसेंट ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है जल में, अगर किसी जलीय जीव को वहाँ पे निवास करना है। अगर पानी में छः परसेंट से कम ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन को हम O2 से रिप्रेजेंट करते हैं और ओजोन को O3 से रिप्रेजेंट करते हैं। तो अगर पानी में छः परसेंट से कम ऑक्सीजन प्रेजेंट है तो ऐसा जल जलीय जीवों के, जलीय जीव जिन्हें हम एक्वेटिक एनिमल्स कहते हैं, उनके रहने के लिए सही नहीं है, अर्थात जलीय जीवों के लिए या पानी जो है नुकसानदायक है। तो कम से कम छः परसेंट ऑक्सीजन जल में होनी चाहिए जिसमें भी हम जलीय जीव जंतुओं को रखते हैं। हमारे शरीर में सबसे ज़्यादा मात्रा में पाए जाने वाला तत्व, ये यहाँ से एक क्वेश्चन पूछा जाता है, तो ये तत्व है ऑक्सीजन, क्योंकि हमारे शरीर में सबसे ज़्यादा पानी ही पाया जाता है, जिसकी वजह से ऑक्सीजन आप वहाँ से रिलेट करा के याद रखेंगे कि सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला तत्व जो है वो ऑक्सीजन है। और पानी में भी सबसे एच टू ओ, तो आप वहाँ से भी रिलेट करा के याद रख सकते हैं कि ऑक्सीजन बहुत ज़्यादा पाई जाती है हमारे शरीर में। अब वाटर एंड मिनरल की बात कर लेते हैं। पेड़ पौधों तक अभी हम यहाँ पे पोषण की बात कर रहे थे, तो पेड़ पौधों में पोषण कैसे होगा, उनको वाटर और मिनरल, जल और लवण कैसे मिलेगा, तो ये सारी चीज़ें हम देख लेते हैं। तो जल, जल को एक जाइलम नाम का ऊतक होता है जो पेड़ पौधों में जल को पहुंचाता है। तो जल से हम याद रखेंगे जाइलम और फ्लोएम। फ्लोएम को फल से रिलेट करा लीजिए, तो इंसान तो फल खाता है तो वो उसके खाने की चीज़ हो गई, तो फल आप यहाँ पे रिलेट करा के याद रखेंगे फूड। फ्लोएम को फूड से रिलेट करा लीजिए, ज़्यादा अच्छा रहेगा। फ्लोएम फूड को पहुँचाता है और जाइलम जल को पहुँचाता है पेड़ पौधों में। अब हम देखेंगे कैसे इसका क्या प्रोसेस है।
ये देखिए हमने एक पौधा डिजाइन किया है, बहुत अच्छा तो नहीं है पर हाँ, पर फिर भी ये है कि आप समझ सकते हैं इस पौधे को देख के कैसे क्या प्रोसेस हो रहा है। तो जाइलम जो है ये एक ऊतक है जो पेड़ पौधों में पाया जाता है। ये देखिए, ये यहाँ से, सॉरी, ये यहाँ से ऐसे ऐसे करके जल ले जा रहा है पत्तियों तक, पत्तियों तक ये जल पहुँचा दिया। पत्तियाँ ग्लूकोज का निर्माण करेंगी पेड़ पौधे। जब पेड़ पौधे, हाँ, प्रकाश संश्लेषण की बात हमने की थी स्टार्टिंग में, तो प्रकाश संश्लेषण जब दिन में होता है उसे हम प्राइमरी फोटोसिंथेसिस कहते हैं और उसमें पेड़ पौधे ग्लूकोज का निर्माण करते हैं। और यही प्रकाश संश्लेषण जब रात में पेड़ पौधों द्वारा दोहराया जाता है तो उस टाइम माल्टोज का निर्माण किया जाता है। तो कई सारे ग्लूकोज मिलके माल्टोज का निर्माण करते हैं। तो यहाँ पे पत्तियाँ, ये दिन में प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया हो रही है, यहाँ पे पत्तियाँ ग्लूकोज का निर्माण कर रही हैं। ये देखिए ग्लूकोज का निर्माण हो गया, ये फूल है यहाँ पे, ये और भी पत्तियाँ हैं, ये फल है। तो इन सब तक पानी पहुँचाने का काम कौन कर रहा है? जाइलम। जाइलम जड़ से लेके पत्तियों तक या तने तक पानी पहुंचाता है। आप इस तरीके से याद रख सकते हैं। ये कार्य कैसे होता है? तो कैपिलरी एक्शन, इसे हम केशिकत्व कहते हैं। इसी बेसिस पे एक और काम होता है, ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम्पल पूछा जाता है केशिकत्व का कि जो लैंप होता है, लैंप में जो तेल होता है पूरा तो नहीं भरा जाता है, पर हाँ जो तेल होता है वो बत्तियों के द्वारा ऊपर तक पहुंचता है, तो बत्ती जो होती है उसमें वो जलती रहती है, तो वो भी केशिकत्व का ही एग्जाम्पल है। तो ये दोनों एग्जाम्पल पूछे जाते हैं कि जाइलम किस सिद्धांत पर वर्क करता है, तो कैपिलरी एक्शन केशिकत्व का एग्जाम्पल है। ये हमारा पौधा है या पेड़ आप कह लीजिए, और जाइलम जो है वो जड़ से लेके पत्तियों तक या फिर तने तक जल पहुंचाता है। फ्लोएम क्या पहुंचाएगा? वो फ्रूट, सॉरी फ्रूट नहीं, आप यहाँ पे फल याद रखिए या फिर फल नहीं फूड याद रखिए, फूड पहुंचाता है, फ्लोएम फूड पहुंचाएगा। ये जो भी पौधे का भोजन है, ये भोजन को प्लांट के जो फ्लोएम है ये क्या करेगा, जो पौधों का भोजन तैयार हुआ है, ये ग्लूकोज वगैरह बन के जो तैयार हुआ फोटोसिंथेसिस के माध्यम से, ये पौधे के अलग-अलग भागों तक पहुंचाएगा, डिफरेंट डिफरेंट पार्ट तक। ये फूड को प्लांट के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट तक पहुंचाता है। तो ये कौन पहुंचाता है? फ्लोएम। अब यहाँ पे सन की बात आई है, सनलाइट में ही ये सारा प्रोसेस हो रहा है फोटोसिंथेसिस। फोटोसिंथेसिस फोटोसिंथेसिस अगर दिन में होगा तो उसे हम प्राइमरी फोटोसिंथेसिस कहेंगे, और इसमें निर्माण किस चीज़ का होगा? ग्लूकोज का। ये आप ज़रूर ध्यान रखिएगा, ये क्वेश्चन थोड़ा सा टिपिकल है और कंफ्यूज करने वाला है, तो इसलिए आप याद रखिएगा कि फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया अगर सनलाइट के उपस्थित उपस्थिति में हो रही है, प्रेजेंस ऑफ सनलाइट, तो उस टाइम पे जो पेड़ पौधे हैं वो ग्लूकोज का निर्माण करेंगे। और यही प्रक्रिया जब रात में हो रही है, एब्सेंस ऑफ सनलाइट, सनलाइट के अनुपस्थिति में, तो उस टाइम पे पेड़ पौधे माल्टोज का निर्माण करते हैं। अब यहाँ पे सन की बात आई है तो सन से रिलेटेड, सन से सोलर एनर्जी मिलती है हमें, जिसे हम रिन्यूएबल एनर्जी कहते हैं, नवीकरणीय ऊर्जा। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि सन पे जो सूर्य है वहाँ पे कौन सी ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा इतनी ज़्यादा मतलब ऊर्जा मिलती है हमें सोलर एनर्जी के रूप में। तो वहाँ पे नाभिकीय संलयन की प्रक्रिया होती है। वहाँ पे एक हाइड्रोजन दूसरे हाइड्रोजन से मिलके हीलियम का निर्माण करते हैं और एनर्जी बनाते हैं। तो इस तरीके से नाभिकीय संलयन की प्रक्रिया जो है वो सन सूर्य के द्वारा की जाती है वहाँ पे, इसी की वजह से एनर्जी इतना ज़्यादा मिलती है। अगला है हमारा पेड़ पौधे अपना भोजन किस चीज़ में स्टोर करते हैं। ये सारे क्वेश्चन हमने स्टार्टिंग में आपसे पूछा था कि फोटोसिंथेसिस अगर दिन में हो रही है तो उसे हम प्राइमरी फोटोसिंथेसिस कहेंगे, और उसमें निर्माण किस चीज़ का होगा, तो उसमें निर्माण ग्लूकोज का होगा। फोटोसिंथेसिस अगर रात में हो रही है तो उसमें निर्माण होगा माल्टोज का। एक और क्वेश्चन हमने पूछा था, पेड़ पौधे अपना भोजन किस रूप में स्टोर करते हैं, तो पेड़ पौधे अपना भोजन स्टार्च के रूप में स्टोर करते हैं, जिसे हम हिंदी में मंड कहते हैं। तो पेड़ पौधे अपना भोजन स्टार्च या मंड के रूप में स्टोर करते हैं। ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, RRb je में सी बार पूछा गया था ये क्वेश्चन। दिन में फोटोसिंथेसिस, तो इसे हम प्राइमरी फोटोसिंथेसिस कहेंगे, ग्लूकोज का निर्माण होगा। रात में फोटोसिंथेसिस अगर हो रहा है तो इसे हम सेकेंडरी फोटोसिंथेसिस कहेंगे और इसमें माल्टोज का निर्माण होगा। तो ये सारे क्वेश्चंस के आंसर आपको मिल गए होंगे। अगला है हमारा, हाँ यहाँ पे ये आया है, हमने फोटोसिंथेसिस की बात की, तो यहाँ पे प्रकाश संश्लेषण अगर हो रहा है तो उसमें प्रकाश ऊर्जा कौन सी ऊर्जा में परिवर्तित हो रही है, तो यहाँ पे प्रकाश ऊर्जा जो है हमें सूर्य द्वारा जो सनलाइट मिली हुई है वो यहाँ पे रासायनिक ऊर्जा, केमिकल एनर्जी में परिवर्तित हो रही है। तो इस परिवर्तन से रिलेटेड कि कौन सी एनर्जी को कौन सी एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं, तो कुछ ऐसे इंस्ट्रूमेंट हैं या फिर कुछ डिवाइसेज हैं जिनकी बात हम कर लेते हैं। लाउड स्पीकर, जो कि क्वेश्चन काफ़ी कई बार पूछे जा चुके हैं। तो यहाँ से एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि loud speaker, loud speaker sound energy को कौन सी एनर्जी में कन्वर्ट करता है या इलेक्ट्रिकल एनर्जी को कौन सी एनर्जी में कन्वर्ट करता है। तो कंफ्यूज करने के लिए आपसे दोनों तरीके से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं।
अभी हम पढ़ रहे थे प्रकाश संश्लेषण के बारे में। तो प्रकाश संश्लेषण में एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये थी कि प्रकाश ऊर्जा कौन सी ऊर्जा में बदलती है, तो प्रकाश ऊर्जा रासायनिक ऊर्जा में बदलती है। प्रकाश ऊर्जा रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित हो जाती है। तो इस परिवर्तन से रिलेटेड कुछ और भी डिवाइसेस हैं जिनकी हम बात कर लेते हैं। तो लाउड स्पीकर, ये क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसलिए हमने यहाँ पे मेंशन कर दिया। चार ऐसे क्वेश्चन हैं जो कई बार पूछे गए हैं, अब तक मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन हम इन्हें कह सकते हैं इस कन्वर्जन से रिलेटेड। तो लाउड स्पीकर जो है वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी को साउंड एनर्जी में परिवर्तित करता है। इसी तरीके से मोटर, मोटर जो है इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी, और जनरेटर, जनरेटर में डायनमो यूज होता है। डायनमो क्या करता है, मोटर और डायनमो इन दोनों में बहुत कंफ्यूजन रहती है लोगों को। तो मोटर क्या करेगा, इलेक्ट्रिकल को मैकेनिकल, मैकेनिकल बाद में आएगा, मोटर में मैकेनिकल बाद में आएगा और डायनमो में मैकेनिकल एनर्जी पहले आएगी। मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है डायनमो। बैटरी की बात करें तो बैटरी केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में परिवर्तित करती है। रासायनिक ऊर्जा को प्रकाश तो नहीं, प्रकाश ऊर्जा नहीं, विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करती है। और प्रकाश संश्लेषण में क्या होता है, प्रकाश ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तन होता है। तो ये पांचों क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये प्रकाश संश्लेषण तो आप याद ही रखेंगे, साथ साथ डायनमो और मोटर ज़रूर याद रखिएगा। बाकी लाउड स्पीकर तो याद रहता है कि साउंड एनर्जी फाइनली हमें मिलती है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी वहाँ पे हम देते हैं और फिर बाद में हमें कन्वर्ट होकर साउंड एनर्जी मिल जाती है। बैटरी में केमिकल एनर्जी रहती है और बाद में हमें इलेक्ट्रिकल एनर्जी मिलती है। मोटर इलेक्ट्रिकल को मैकेनिकल में और डायनमो मैकेनिकल को इलेक्ट्रिकल में। अगला है हमारा कि कौन सी ऐसी मतलब कौन से ऐसे प्रकाश का कलर है जिसमें मतलब सनलाइट में सात तर, सात कलर पाए जाते हैं। आपको पता होगा इंद्रधनुष के कलर के बारे में अगर आपको नॉलेज हो, विबग्योर आपने पढ़ा होगा, तो इसमें विबग्योर जो बी है वायलेट से रिलेटेड है। तो इसमें लैम्डा जिसे हम वेवलेंथ कहते हैं, वेवलेंथ इसकी सबसे ज़्यादा कम होती है। जो हमारा आसमानी रंग का प्रकाश है इसकी वेवलेंथ सबसे कम होती है। अब रेड की, रेड की तरंग दैर्ध्य जिसे हम वेवलेंथ कहते हैं, इसकी वेवलेंथ मैक्सिमम होती है। रेड की वेवलेंथ मैक्सिमम होती है। तो सूर्य के लाल व नीले प्रकाश में प्र-, नीले रंग के प्रकाश में सबसे ज़्यादा फोटोसिंथेसिस होता है। तो क्वेश्चन इसी तरीके से पूछा जाता है यहाँ से कि सूर्य का मतलब इन सातों रंगों में से कौन से ऐसे दो रंग हैं जिनमें फोटोसिंथेसिस बहुत ज़्यादा होता है, क्योंकि उसकी वेवलेंथ भी ज़्यादा है, इस वजह से यहाँ पे फोटोसिंथेसिस आसानी से हो पाता है लाल और नीले प्रकाश में। और सबसे कम फोटोसिंथेसिस किस में होता है, तो ग्रीन और वायलेट, हरे और बैंगनी कलर में फोटोसिंथेसिस सबसे कम होता है। आगे हम देखेंगे मैक्सिमम किस में होगा।